चमबा के भारतिय पब्लिक स्कूल के 50 वर्ष पूरे होने पर स्कूल द्वारा स्कूल की वेबसाइट को लॉंच किया गया इस दोरान स्पी चमबा डॉक्टर मोनिका बटुंगुरू बतोर मुख्य अतिथी मौजूद रही मुख्य अतिथी द्वारा इस दोरान लैप्टोप पर क्लिक कर वेबसाइट को लॉंच किया गया वहीं इस दोरान मुख्य अतिथी ने स्कूल के 50 वर्ष के अनुभवों पर स्कूल प्रबंदन से बाचीत भी की इस कारेकरम के बारे जानकारी देते हुए भारतिय पब्लिक स्कूल के चेर्मेन डीपी मुलोतरा ने बताया कि डिजिटल इंडिया अभ्यान के तहत स्कूल को डिजिटल करने के उदेशे से स्कूल के 50 वर्ष पूरे होने पर इस वेबसाइट को शुरू किया गया है भारतिय पब्लिक स्कूल चंबा की वेबसाइट www.bpschamba.com आज डॉक्टर मॉनिका भतुमरू ओनेबल सुप्रिंटेंट डॉक्रिस चंबा द्वारा लांच की गई ये वेबसाइट जो है भारतिय पब्लिक स्कूल चंबा के 50 साल पूरे होने का जो सत्र है 2020-2021 ये हमारा सुन्द जन्द की सत्र है इसकी शुरुआत हो चुकी है और डिजिकल एजुकेशन की फिल्ड में हमारे जितने भी स्कूल हैं भारतिय पब्लिक स्कूल वो सारे डिजिकल एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं और वो कम्प्रीटली डिडिटाइज हो जाएंगे इस वेबसाइट से सभी स्कूलों का जाए वो भारतिय पब्लिक स्कूल चंबा है सुतानपूर है स्रॉल है मुगला है सभी स्कूलों की जो वेबसाइट से हैं उस पर कनेक्ट किया जाएगा पंजी कंड किया जाएगा एडमिशन की जाएगी जो भी एजुकेशन लेबस की है और दूसरे जो इवेंट्स हैं वो यहाँ पर इसी साइट से के माद्यम से मिल पाएंगे और डिजिटल एजुकेशन की फील्ड में भारती पैबलिक स्कूल चमबा जिस तरह से अपनी सेवाएं दे रहा है आने वाले समय में आने वाले इस सेशन में मैं समझता हूँ कि जितने भी हमारे भारती पैबलिक स्कूल है जो हमारे मानिय प्रधान मंत्री श्री नेंदर मोधी जी का सपना है डिजिटल इंडिया का वो बनाने के लिए हर स्कूल को जो है वो डिजिटल आइज होना पड़ेगा जिससे कि हम डिजिटल एजूकेशन को हिंदोस्तान में ला सकें और भारत को भूबूत कर सकें और अपने चमबा को एजूकेशन के क्षित्र में आगे ला पाए